अस्सलाम वालेकुम welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज 14 फरवरी 2021 यूके की अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों की खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हुए हैं। शामिल करेंगे ख़बरों को इंग्लैंड कोरोना बुरहान से हालात बेहतर होना शुरू। आखिरकार इंग्लैंड होम ऑफिस से आई बड़ी खबर। इंग्लैंड माशियत की नई अहम रिपोर्ट पेश, अहम न्यूज़। हुकूमती फैसले के बाद इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए प्रोसेस स्टार्ट। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए आप सबसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी यूके की और यूरोप के हालात और वाक़यात से बाखबर रह सकें। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाला नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अहम तरीन अपडेट का सिलसिला। शामिल करते हैं आज की पहली खबर को। यूके होम ऑफिस की जिन्होंने पहली दफ़ा अपनी गलती को माना कि अभी तक हमने कुछ डाटे को रिकवर नहीं किया और मज़ीद इस जानिब से उन्होंने ये भी कहा है कि ये सारी गलती यानी कि डाटा का इशू था, सिस्टम ख़राब होने के बाइस ये सारा मसला सामने आया। और मज़ीद उन्होंने ये भी बताया कि अभी फ़िलहाल पंद्रह हज़ार के करीब ऐसा रिकॉर्ड जो नहीं मिला और ये रिकॉर्ड ख़ास तौर पर क्रिमिनल्स का था, फिंगरप्रिंट्स के हवाले से है। और इसके बारे में होम ऑफिस का कहना है कि हमारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर इसकी सर्चिंग में लगे हुए हैं और अभी तक और इसको रिकवर करने में कामयाब नहीं हुए हैं। और अब इसी तरह दूसरे अदारों की जानिब से और ख़ास करके पार्लियामेंट ने भी इन्हें काफ़ी ज़्यादा तनकीद किया है कि उन्होंने पंद्रह हज़ार के करीब क्रिमिनल्स का फिंगरप्रिंट्स का रिकॉर्ड गायब किया। तो अब इस अपोजिशन के मेम्बरान ने भी काफ़ी ज़्यादा इनको तनकीद का निशाना बनाया है, होम ऑफिस को और प्रीति पटेल को। और मज़ीद इसके अलावा होम ऑफिस ने हेल्थ मिनिस्टर के ख़िलाफ़ अपना फ़ैसला सुनाया। जो हेल्थ मिनिस्टर्स हैं उनकी जानिब से उनकी जानिब से एस एन पी के एम पीज़ के मुखालिफ जब हेल्थ मिनिस्टर ने कहा कि आपने ये जो नया ऐलान किया है कि होटल क्वारंटाइन का है और इसमें जो सतारह सौ पचास पाउंड फ़ीस रखी गई है जिसमें एक हज़ार पाउंड होटल और मुख्तलिफ टेस्ट वगैरह की, तो अगर यूके में कोई ऐसा असाइलम सीकर जो कि मजबूरी के तहत यूके में असाइलम लेने के लिए आता है तो फिर ऐसी सूरत में वो लोग किस तरह ये फ़ीस पे करेंगे। तो इस हवाले से हेल्थ मिनिस्टर ने ये कहा था कि जो भी लोग इस रेड लिस्ट ममालिक से यूके में आएगा और असाइलम अप्लाई करेगा तो उसको फ़ौरन कर दिया जाएगा, यानी कि उसको एयरपोर्ट से ही डिपोर्ट कर दिया जाएगा। और इसी के मुखालिफ होम ऑफिस ने कहा कि हम कोई भी ऐसी नई पॉलिसी नहीं अपनाएंगे जो हमारी खास कर।
पॉलिसी को ख़त्म कर दे और इसी तरह कोई भी इस किस्म का नया कानून नहीं है जिसके तहत रेड लिस्ट ममालिक से आने वालों को डिपोर्ट करें। और इसी तरह ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन ने होम ऑफिस को क्रिटिसाइज़ किया, जिसके बाद होम ऑफिस ने इस तरह का बयान जो है वो दिया है अपने हेल्थ मिनिस्टर के ख़िलाफ़, और ये ख़ास करके इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ है, इसलिए ये बयान जारी हुआ है। शामिल करते हैं अगली खबर को, जो कि कुछ इस तरह से है कि यूके में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए नया प्रोसेस शुरू हो गया है। तो जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे, जब से हुकूमत की जानिब से ये ऐलान जारी हुआ है कि अब इलीगल इमिग्रेंट्स को वैक्सीन लगाई जाएगी, तो उसके बाद से ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन ने इस जानिब से काफ़ी शोर मचाया कि इन इमिग्रेंट्स के लिए कोई ऐसा रास्ता बनाया जाए, क्योंकि इनको इस जानिब से ये डर है कि इनका तमाम का तमाम डाटा हुकूमत के पास आ जाएगा और इनको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो इसी को लेके यूके की हुकूमत और हेल्थ मिनिस्टर ने इस बात का बाकायदा ऐलान कर दिया कि ना तो ऐसे इलीगल इमिग्रेंट से स्टेटस पूछा जाएगा और ना ही इनको डिपोर्ट किया जाएगा। तो अभी तक इलीगल इमिग्रेंट की जानिब से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया गया, लेकिन उनकी जानिब से यानी कि हुकूमत के अंडर अभी जो इलीगल इमिग्रेंट्स इनके पास हैं तो उनको वैक्सीन लगना शुरू कर दी गई है। और ये वो इमिग्रेंट्स हैं जो कि मुख्तलिफ कैंप्स वगैरह में, आर्मी बैरिक्स में और होटल्स वगैरह में मौजूद हैं, तो इनको वैक्सीन देना शुरू कर दी गई है। और इसी तरह उन्होंने 200 इमिग्रेंट्स को ये वैक्सीन लगा भी दी है, जिसकी रिपोर्ट आज शाया की गई है। तो अब यूके में इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए नया प्रोसेस शुरू कर दिया गया है, जो कि एक अच्छी खबर है। इंग्लैंड कोरोना बुहरान से हालात बेहतर होना शुरू। न्यूज़ की तफसीलात कुछ इस तरह से है कि इंग्लैंड ने अगर कोरोना वायरस को शिकस्त देने के लिए इसराइली रोड मैप पर अमल किया तो वो सिर्फ मई के आखिर तक लॉकडाउन से बाहर निकलना शुरू करेगा। इसराइल ने सख्त कोविड पाबंदियों से बाहर निकलने के लिए तीन मराहिल के मंसूबे पर अमल दरामद शुरू कर दिया है, जो कि बोरिस जॉनसन की जानिब से 22 फरवरी के लिए मुकर्रर किया गया है। इसराइली हुक्काम को उम्मीद है कि पंद्रह दिन गैर ज़रूरी दुकानें, जिम्स और दूसरी जो सी चीज़ें हैं दोबारा खोल दी जाएंगी। ताहम वुज़रा इस इकदाम पर अमल दरामद के लिए सिर्फ इस सूरत में तेईस फरवरी को ग्रीन लाइट देंगे अगर पचास साल से ज़्यादा उम्र के नब्बे फ़ीसद अफराद को वैक्सीन दी जा चुकी होगी और कम अज़ कम मुल्क के एक तिहाई हिस्से को इनकी बूस्टर खुराक मिल गई होगी। इन्फेक्शन की शरह भी लाजमी तौर पर कम हो चुकी हो। इसी लॉकडाउन में आसानी के मंसूबे के तहत नौ मार्च तक जिम्स, कैफ़े, रेस्टोरेंट का खैर मुकदम करने की इजाज़त नहीं होगी। इस वक्त तक पचास साल से ज़ायद उम्र 95 परसेंट अफराद को वैक्सीन दी जा चुकी है। अब शामिल करते हैं खबर को कि इंग्लैंड माशियत की नई अहम रिपोर्ट पेश। कोरोना वायरस पाबंदियों ने मुल्की पैदावार को शदीद नुकसान पहुंचाया है, जिस वजह से साल 2020 माशी तौर पर काफ़ी ज़्यादा नुकसान का उनको सामना हुआ है। अदाद शुमार के मुताबिक बरतानिया की माशियत पिछले साल रिकॉर्ड सतह पर नौ इशारिया नौ फ़ीसद से कम हो गई। के अलावा माशियत में बारह फ़ीसद का इजाफ़ा हुआ। ये बेहतरी कोरोना से मुतल्लिक कारोबारी पाबंदियों में कदरे नरमी आने से आई थी। कौमी महकमा अदाद शुमार एन एस ने बताया कि मेहमान नवाजी, कारों की फ़रोख्त और हेयर ड्रेसर ने कुछ खोया हुआ कारोबार वापस हासिल करने में कामयाबी हासिल की थी। इसके अलावा माशियत में एक फ़ीसद इजाफ़ा हुआ। नतीजे के तौर पर बरतानिया 1970 की दिहाई की तरह की शदीद नौइयत की जिसकी तवक्को थी कि बच गया है। ब्रिटिश चेयरमैन ऑफ कॉमर्स के माशियत के सरबराह ने कहा, ताज़ा डाटे के मुताबिक यूके इकनॉमी के लिए साल 2020 तारीख तरीन साल रहा है। इसके अलावा चारों माशी शोबों में पैदावार में कमी देखी गई। तामीराती शोबे में सबसे ज़्यादा कमी वाक़ हुई जो 12.5 फ़ीसद की कमी नोट की गई। इसके अलावा आज के अदाद शुमार से पता चलता है कि गुज़श्ता साल हमारी माशियत को एक ख़ास झटका लगा था। उन्होंने तस्लीम किया है कि आपको मालूम है कि जो कुछ वाज़ेह है वो अभी मौजूद है कि बहुत से कुंबे और कारोबारी अफराद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। इसीलिए हमने इस बुहरान से लोगों की मदद के लिए मुलाजमतों के लिए एक जामिया मनसूबा तैयार किया है और हम अपने माशी रद्द अमल का अगला मरहला तय करेंगे। हम मार्च के शुरू में अपने बजट में अपने अलावा अदाद शुमार में इस बात की तस्दीक भी की गई है कि ना सिर्फ बरतानिया में यूरोप की बदतरीन अमौत हुई है, बल्कि हम किसी भी बड़ी माशियत के बदतरीन बुरहान का सामना कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कारोबार मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अब आगे बढ़कर अगले महीनों में माशियत को मजबूत बनाने के लिए मंसूबे देने की ज़रूरत है। इसी के साथ उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आपके इल्म में इजाफ़ा हुआ होगा। मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।